हेलो गाईस आज हम मोर देन अ मैरेड कपल बट नौट लवर सीजन टू के एपिसोड डेट को एक्स्प्लेन करने वाले हैं अगर आपने पिछले एपिसोड अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है पहले वो देख लेना लास्ट एपिसोड के एंड में हमने देखा था जीरो को चोट लग गई थी और अकारी इंफर्मरी में उसके साथ थी और उनके बीच थोड़ी नोख जोख हो गई थी अब रात में अकारी डिनर के लिए प्याज कट कर रही थी और उसे इंफर्मरी की बाते याद आ रही थी जिससे वो परिशान हो चुकी थी जीरो ने उसे कहा था हम नर्स ओफिस में हैं हमें यहाँ पॉइंट्स नहीं मिलेंगे तो नॉर्मल रहो अकारी कहती है वो ऐसी बाते कह भी कैसे सकता है और उसे अपने आप पे भी गुस्सा आ रहा था दूसरी तरफ जीरो टॉलेट में बैठा परिशान हो रहा था वो कहता है फाइट के बाद मॉम के साथ डिनर करने से भी ज़्यादा ओकवर्ड ये है वो सोचता है अकारी और मेरी फाइट होती रहती है और हर बार वो अगली सुबह सब भूल जाती है और मुझे आसानी से माफी मिल जाती है पर इस बार मैं कल तक कावेट नहीं कर सकता वो खुद को स्लैप करता है और अकारी से जाकर पूचता है आज डिनर में क्या है पिना चाहता, मुझे एक सेकेंड सोंचने दो, वो थोड़ा सोंचता और फिर बोलता है, मैं जिस तरह से मिनामी और तुम्हारी बाते लाया, उसके लिए सौरी, और मैंने जितनी भी चीजे तुमसे सीक्रेट रखी, सभी के लिए सौरी, मेरे लिए तुम्हें बताना मुश् चल रहा है, तो अलग होने की बात करना अनकमफर्टेबल है, ये एक डाइवोस जैसा है, और ये मुझे सही नहीं लग रहा है, अगर हम एक्चुल में मैरिट होते, तो मुझे नहीं लगता हमारे पास डाइवोस का कोई रीजन है, फिर वो अकारी को देखता है, जो फूट अकारी कहते है, ये हमारा लास्ट डिनर है, हमें फाइट नहीं करने चाहिए, जीरो उसके आंसु पोचने की सोच रहा था, उसे याद आता है, अकारी ने कहाता, जब मैं गुस्सा होती हूँ, तभी तुम ऐसा करते हो, वो उसके आंसु पोचता हूँ, कहता है, शोरी, अब मुझे फिर पोचने पड़ेंगे उसके बाद वो कहता है चलो स्माइल के साथ अपना लाश देनर करते हैं हम जब से मिले हैं जब से लड़ाई करते रहते हैं पर बस आज के लिए नहीं करेंगे अकारी कहती है और किसकी गलती है यह जीरो कहता है मेरी ही है अकारी फिर ग लगी है फॉइंट सम बाद में कमा लेंगे मैं कब से कह रही हो जाकर टेबल साफ करो जीरो लाल हो चुका था वो तो कोई आंसर भी नहीं कर पा रहा था अकारी कहती है आंसर तो दो जीरो कहते हां मैं अभी करता हूं अब दोनों डिनर टेबल पे थे और अकारी कह रही थी तुम क्राय बेबी हो, तुमने मेरी आखों को टच किया, तो ऐसा लग रहा था, जैसे तुमने प्यात छूलिया हो, तुम्हारे भी आसुआ रहे थे, वेल खाना कैसा बना है, जीरो कहते है, अकारी कहते है, तुम्हारी वाइफ ने इतने प्यार से बनाया, और तुम्हें बस यही कहना है, जीरो कहते है, आज कल तुम सब कुछ मेरे फेवरेट बना रही हो, तुम सच में ऐसी वाइफ हो, जो मेरे लिए अच्छी है, अकारी सोच रही थी, मैं क्या करूँ, मैं इससे प्यार करती हूँ, पर ऐसा लगता है, मैं उसकी अच्छी वाइफ बनने के लिए कितना भी करलू, हम साथ नहीं रह पाएंगे, वो बालकनी में खड़ी, इसका आए देखते वे कहती है, मैंने अपना बैस ट्राइ किया, पर कुछ काम नहीं आया, मैं क्या करूँ, मुझे बिलीव नहीं हो रहा, मुझे जीरो इतना पसंद है, I love जीरो, तभी जीरो होट मि कराता है, तुम्हें ठंड नहीं लग रही क्या, अकारी सोच्टिये कहईं इसने सुनतो नहीं लिया, वो पूछती है, तुम यहां क्यों आय हो, जीरो कहता है, तुम चाहती हो मैं चले जाओं, और वो मन में कह रहा था, ये घर मेरा भी है, वो कहता है, मुझे चिनता हो रह कुछ दांगू आपको स्क्रीन पर दिखी रहा होगा, जीरो कहते है तुम्हें मून देखते हुए डांगो खाना पसंद है, अकारी कहते है तुम्हें लगता है तुम फनी हो, क्रिंजी कहीं के, फिर वो भी मून देखती है यह सच में बहुत सुन्दर दिख रहा है, वो कहते ये मैंने सुनाया रात के टाइम जब एर किलियर होती है तो फुल मून बहुत किलियर दिखता है फिर वो कहती है ये है क्विस टाइम वो पोचती है अभी इस टाइम जीरो के नजरों में मून के अलावा और क्या बहुत सुनदर है जीरो कहता है स्टार्स अकारी कहती है स्टार्स के अलावा मैं वो एकसेप्ट करना चाहती हूँ जो जीरो को क्यूट लगता है जीरो कहता है सुनो अकारी कहती है कि तुम्हारे लिए मेरा नाम लेना इतना मुश्किल है हम स्टार्टिंग से कभी फ्रेंट्स नहीं थे तो अगर हमारा मेरेड कपलोना खतम होता है तो हमारे बीच कुछ नहीं रहेगा पर हमारे पास हमारी एक साथ वाली मेमरीज होगी जिससे हम नहीं भूलेंगे जिससे हम एक दूसरे के कुछ तो रहेंगे ही और अगर हम साथ रहना बंद करते हैं तो भी मैं चाहूंगी, तुम मुझे मेरे नाम से बुलाया करो, मैं कुछ ज्यादा तो नहीं मांग रही हूँ ना, और वो हस्ती हुई कहती है, मैं तो तुम्हें नाम से ही बुलाऊंगी, तुम्हें अच्छा लगे या बुरा, जीरो कहता है, अकारी, वो कहती है, बस इसी आंसर क्या है अकारी कहती है तुम्हारा आंसर सही है थैंक्यू सो मच ये सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा जीरो कहते है तुम खुद को राइट आंसर कैसे चुन सकती हो अकारी कहती है पर तुमने मुझे कितनी बार क्यूट कहा है अब जीरो लाल हो चुका था वो मन में तो क्या तो मिसीलिए यहां आते ही मून की बात कर रहे थे जीरो कहता है नहीं नहीं ऐसा नहीं है अकारी कहते है मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था पर सच में जीरो तुमने confess करने का बहुत क्रिंजी वे चुना है जीरो कहता है मैंने कहा न मेरा ऐसा कोई राधन ही था अगले सीन में दोनों अपने रूम में सोने जा चुके थे और अकारी ने जीरो को गुड़नाइट मैसेज और स्टीकर सेंड किया था जीरो कहता है हम साथ में ही रहते हैं तो मैसेज करने की क्या जूरत थी वो सेपरेशन नोटिस देखता हुआ कहता है हमने बहुत टाइम साथ में बिताया ये एक बहुत अच्छा एक्सपिरियंस रहा वो बहुत सारी मेमरीज को याद करता हुआ सोचता है मुझे नहीं लगता मैं दुबारा किसी ग्यारू के साथ ये सब एक्सपिरियंस कर पाऊंगा मैं बलैस हूँ कि मेरे पास इतनी सारी मेमरीज है ये सब बहुत वैल्यूइबल एक्सपिरियंस रहा और फाइनली वो साइन करने का एरादा करी लेता है साइन करके उसे ऐसी फिलिंग आती है जैसे वो डाइबॉस ले रहा हो और जब उसके आंसूस नोटिस पे गिरते हैं तब उसे रेलाइस होता है वो रो रहा था दूसरे तरफ अकारी ने जीरो को मैसेज किया था सुभे टाइम से उठ जाना और क्योंकि रिप्लाइ नहीं आ रहा था वो सोच रही थी के जीरो सोचुका है जीरो अपने रूम में अकारी को थैंक्स कह रहा था और अकारी उसे आई लव यू कह रही थी और दोनों ही रो रहे थे फिर अकारी कहती है जैसा तुमने कहा था जीरो मैं बहुत बड़ी कराए बेबी हूँ सीन कामो पे जाता है वो जीरो से पेर चेंज करने के बारे में चैट कर रहा था उसकी वाइफ कहती है मैं सोने जा रही हूँ तुम्हारा क्या प्लैन है कामो कहता मैं भी जल्दी ही चला जाऊँगा बस जीरो के रिपलाइ का वेट कर रहा हूँ उसकी वाइफ कहती है जीरो और तुम अच्छे दोस्तो मैंने सुना है वो बोटिंग कलम में है कामो को बिलीव नहीं होता तब ही उसे कॉल आता है उसकी वाइफ कहती है धीमी अवाज में बात करना और कामो को लग रहाता जीरो ने कॉल किया होगा पर वो हैरान हो जाता है क्योंकि कॉल मेंनामी नहीं किया था जो कहता है क्या तुम्हारे पास टाइम है मुझे तुम्हारे बेस्ट फ्रेंट के बारे में बात करनी है और यहीं पर ये एपिसोड एंड होता है तो वीडियो अच्छे लगियो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जल्दे मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई